Hello friends, again welcome to the TVL coaching centre. आप सभी के फिर से TVL Coaching के इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि फ्रेंड्स आपने थंबनेल देखा ही होगा, जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बिहार ITI जो ENTRANCE EXAM होता है उससे रिलेटेड पार्ट टू, जो जीके का पार्ट टू सेक्शन है, उसके अंतर्गत कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। पार्ट टू इसके पहले पार्ट वन बन चुका है, जो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। और ये हमारा पार्ट टू है, जो इसमें काफ़ी काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को शामिल किया गया है, जो 2020 ITI ENTRANCE EXAM के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकता है। तो ओके फ्रेंड्स, ज़्यादा बात न करते हुए हम अपने वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले फ्रेंड्स आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और यदि आपको इस वीडियो से कुछ बेनिफिट या कुछ फ़ायदे मिले हो तो हमारे इस चैनल को, ए, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ओके फ्रेंड्स, तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा देश ब्रिक्स समिति का सदस्य नहीं है? तो ब्रिक्स समिति में फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग ये देखेंगे कि कौन-कौन से देश भाग लेते हैं। तो ब्रिक्स को हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे तो बी आर आई सी एस, ऐसा ही ना टाइप होगा फ्रेंड्स, ब्रिक्स इसी तरह लिखा जाता है। तो ब्रिक्स में फर्स्ट ऑफ ऑल ब्राज़ील है, तो ये ब्राज़ील तो दिया हुआ है। उसके बाद रसिया यानी रूस है, तो रूस भी दिया हुआ है। उसके बाद I for India यानी कि भारत, भारत नहीं दिया है तो इससे कोई बात नहीं है। उसके बाद सी फॉर चाइना, तो चाइना भी ऑप्शन में है। और एस फॉर क्या होता है फ्रेंड्स, साउथ अफ्रीका। तो ये आपको याद रखना है, यहाँ पे रिमे-, रिमेंबर रखना है, सबको रिमाइंड रखना है कि कौ-, कौन-कौन से लेटर से कौन-कौन से जो है कंट्री है। तो यहाँ पे इसमें आइसलैंड जो है, आइसलैंड नहीं आ, आ रहा है, इसलिए यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या होगा, here the option is the C is right answer, here the option C is right answer. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका राइट होगा। ओके फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है? तो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव अभी 2010 में घोषित किया गया है भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा नदी के डॉल्फिन को, जिसे गंगा संसु सुंस भी कहा जाता है। इसको आपको याद रखना है, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है बिहार ITI 2020 ENTRANCE EXAM के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बोल रहा है कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह नारा किसने दिया था? तो ये फ्रेंड्स आपको रिमेंबर रखना है, और या आप टेंथ में अच्छी तरह पढ़े होंगे तो आपको याद होगा कि ये कथन बाल गंगाधर तिलक ने बोला था। महात्मा गांधी ने क्या बोला था, करो या मरो, या करो या मरो, ये महात्मा गांधी ने बोला था। और सुभाष चंद्र ने क्या बोला था? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। और लाला लाजपत राय ने क्या बोला था? जब साइमन कमीशन भारत 1928 में आया था तो उस समय उसके विरोध में, साइमन कमीशन के विरोध में लाला लाजपत राय जब उतरे थे तो इनको अंग्रेजों ने लाठी के द्वारा काफ़ी चोटिल किए थे, जिसके, जिससे उनकी मौत भी हो गई थी कुछ दिनों बाद। लेकिन जब लाठी इन, इन पे प्रहार की गई तो उस समय इन्होंने बोला कि हर एक लाठी अंग्रेजों के लिए कील की काबूत साबित होगी। तो ये कथन किसने बोला था? लाला लाजपत राय। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है? स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। तो यहाँ पे हमारा बाल गंगाधर धर क्या होगा? Option number three is the right answer होगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री राइट होगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ यानी कि फोर्थ नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन हमारा बोल रहा है जर्मनी की मुद्रा क्या है, यानी कि जर्मनी की मुद्रा क्या है। तो इसको आपको याद रखना होगा, डॉलर है। और हम कुछ दिनों बाद सारे जो कंट्री है उनके मुद्रा और जो कैपिटल है उनको भी लेकर आएंगे, जो कि आपके, आपके जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनसे सारे क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे। तो उसको देखना ना भूलिएगा, काफ़ी जल्दी उसको हम लोग, हम लोग लेके आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर बोल रहा है विश्व का सबसे अधिक दूध उत्पादन करने वाला देश कौन सा है। तो सबसे अधिक दूध उत्पादन में आपका, हमारा और अपना भारत है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? भारत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स यहाँ पे नंबर देना भूल गए हैं, यहाँ पे नॉर्वे की राजधानी पूछ रहा है। तो नॉर्वे की राजधानी इसको भी आपको याद रखना होगा, ओस्लो है। तो यहाँ पे option number B is the right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स नंबर देखते हैं। तो सिक्स नंबर बोल रहा है सरदार वल्लभ भाई पटेल डैश के अग्रणी थे, यानी कि उनका जो योगदान था उसको उन, उनका योगदान कौन से क्रांतिकारी में था। तो यहाँ पे option number C is the right answer होगा। बारदोली सत्याग्रह के दौरान ही सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि बारदोली की महिलाओं ने दिया था। तो ये आंदोलन किस किन के द्वारा चलाया गया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा क्या होगा फ्रेंड्स? राइट होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बोल रहा है निम्नलिखित घटनाओं को का उनके घटना क्रमानुसार सही क्रम क्या है, यानी कि जो घटनाएं हुए हैं भारत छोड़ो आंदोलन, शिमला सम्मेलन, पूना समझौता और कैबिनेट मिशन, इसको क्रमवार सजाना है कब कब हुआ है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम इसको ये जानें कि ये कब कब हुए हैं। तो कैबिनेट मिशन की बात करें तो कैबिनेट मिशन आपका 1946 में, सन देखते हैं सिर्फ। उसके बाद शिमला सम्मेलन देखते हैं तो 1945, और ये आपका पूना पैक्ट महात्मा गांधी और डॉक्टर क्या भीमराव अंबेडकर के बीच में हुआ था, कब हुआ था? 1931। और ये भारत छोड़ो आंदोलन 1942।
वो आया। तो यहाँ पे देखते हैं कि सबसे पहले कौन हुआ था, तो आपका थर्ड नंबर ऑप्शन पहले हुआ था, एक नंबर थर्ड नंबर, और दो नंबर में कौन सा आ जाएगा आपका भारत छोड़ो आंदोलन, एक नंबर 1942। उसके बाद तीन नंबर में आपका 45 वाला आएगा, क्योंकि 46 के पहले 45 आता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे तीन नंबर में दो नंबर ऑप्शन होगा और चार नंबर में आपका कैबिनेट मिशन होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन बोल रहा है, एक, एक नंबर में तीन है, तो तीन पहले कौन से ऑप्शन में है, बी और सी में है। तो उसके बाद तीन के बाद क्या एक नंबर पर आ रहा है, तो यहाँ पे बी ए, सी में एक है, उसके बाद बी में नहीं है, तो ये कैंसिल आउट हो गया और यही आपका आंसर हो गया। तीन के बाद एक, एक के बाद दो और एक के बाद चार, तो ये आपका option number C is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप, आपका है आठ नंबर बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा मुगल शासक अशिक्षित था, यानी कि वो अनपढ़ था। तो आपको याद रखना है फ्रेंड्स, अकबर अनपढ़ होते हुए भी काफ़ी बुद्धिमान था और काफ़ी मतलब अच्छे से शासन भी किया, और इसके समय में हिंदू मुस्लिम एक, एकता भी जो थी वो बहुत बढ़िया से थी, यानी कि हिंदू मुस्लिम एकता बहुत अच्छी थी, क्योंकि इनके इसके पीछे बहुत आ, बड़ा कारण है, उसको हम बताएं तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बोल रहा है नाइन्थ नंबर है कि सुमिलित कीजिए, यानी कि समय सुमिलित करना है, मिलान करना है। तो राजा राम मोहन को यहाँ पे देखते हैं आप, तो यहाँ पे आर्य समाज है, आर्य समाज है, तो आर्य समाज में कौन सा आएगा आपका, यहाँ पे आपका आर्य समाज में दयाना दयाराम साहनी आएगा, दयाराम दयानंद सरस्वती। ब्राह्मण समाज की बात करें तो ब्राह्मण समाज में आपका ये राजा राम मोहन आ जाएगा। ओके फ्रेंड्स, और ये वेद समाज की बात करें तो आपका केशव चंद्र सेन आएगा, और प्रार्थना समाज की बात करें तो ये ऑप्शन नंबर थ्री आएगा। तो एक का दो, तो एक का दो कहाँ कौन से ऑप्शन में है फ्रेंड्स, यहाँ पे एक का दो, दो नंबर ऑप्शन में है। उसके बाद दो का एक, तो दो का एक भी है यहाँ पे बी नंबर ऑप्शन में, और तीन नंबर का सी का चार, तो सी का चार भी है यहाँ पे, यहाँ पे दोनों हो गया। उसके बाद डी का कौन सा है, तीन नंबर है, तो डी का तीन नंबर भी है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा, option number B is the right answer हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बोल रहा है कि वर्ष दो हज़ार उन्नीस सौ सत्रह में महात्मा गांधी द्वारा चंपारण में कौन सा आंदोलन शुरू किया गया था। तो जब फ्रेंड्स महात्मा गांधी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे तो वहाँ पे बिहार के एक राजकुमार शुक्ल जो थे वो चंपारण में महात्मा गांधी को इनवाइट किए थे और बोले थे कि आइए और यहाँ पे देखिए कि आपके किसान यानी कि जो नील के किसान हैं उनके खिलाफ किस प्रकार अंग्रेज़ों द्वारा व्यवहार किया जा रहा है। तो वो इसको देखने के लिए 1917 में क्या भारत छोड़ो सत्याग्रह के रूप में चंपारण सत्याग्रह चलाकर वहाँ अहमदाबाद से यहाँ पे चंपारण आए थे। तो ये सत्याग्रह यानी कि चंपारण सत्याग्रह के नाम से उसको जाना गया। तो चंपारण नहीं है तो इसे डरने की बात नहीं है, सत्याग्रह है, इसलिए यहाँ पे option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ट्वेल्व इलेवन नंबर क्वेश्चन बोल रहा है आपका। इलेवन नंबर क्वेश्चन देखें तो आपका किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्तीय आपातकाल लागू किया जाता है। तो यहाँ पे वित्तीय आपात की बात किया गया है तो फ्रेंड्स वित्तीय आपात आपका 360 में आता है। आपात तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। फर्स्ट फर्स्ट आपात एक वित्तीय आपात तो हो गया, और एक तीन सौ बावन में होता है जो राष्ट्रपति शासन होता है, राष्ट्रपति नहीं राष्ट्रीय आपात, ये क्या है राष्ट्रीय आपात। और एक तीन सौ छप्पन में आता है, ये एक नंबर दो नंबर और तीन नंबर। तीन सौ छप्पन में आपका जो आता है वो राष्ट्रपति शासन है जो अभी महाराष्ट्र में लगा हुआ था। तो यहाँ पे आप तीनों आपात के बारे में जानेंगे। तीन सौ साठ में आपका वित्तीय आपात की बात कही गई है, तीन सौ बावन में आपका जो है क्या राष्ट्रीय शासन यानी कि पूरा रा, राष्ट्र जो है वो बंद हो जाएगा, और तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन जो एक ही राज्य में या एक से अधिक भी राज्य में राष्ट्रपति द्वारा लगाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ट्वेल्व नंबर बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सी संघीय सरकार की एक विशेषता है। तो संघीय सरकार की विशेषता यहाँ पे संसद की सर्वोच्चता, ये तो सिर्फ नहीं होगा, न्यायपालिका की सर्वोच्चता ये भी सिर्फ नहीं होगा, संघ तथा राज्यों के बीच शक्तियों का विवरण, हाँ ये सही आंसर है। तो ये आपका option number C is the right answer हो जाएगा। एक लाइन तक भी नहीं होगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपको राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी नंबर बोल रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन किस वर्ष यानी कि किस ईस्वी में किया गया था। तो ईस्ट इंडिया कंपनी आप लोग फ्रेंड जानते होंगे, इंग्लिश कंपनी थी, अंग्रेजों अंग्रेजों द्वारा लाई गई थी। तो यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी, सोलह सौ ईस्वी में हुई थी। सोलह सौ आठ की बात करें तो सोलह सौ आठ में कैप्टन हॉकिंस नामक जो एक राजदूत था वो महारानी यानी कि वहाँ की जो इंग्लैंड की महारानी थी उनके द्वारा भेजा गया था, जो जहांगीर के दरबार में आया था। और उन्नीस सोलह सौ बत्तीस की बात करें तो सोलह सौ बत्तीस में ताजमहल की नींव रखी गई थी, उस समय ताजमहल का निर्माण स्टार्ट किया गया था। और सोलह सौ आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। और सोलह सौ चौंसठ की बात करें तो सोलह सौ चौंसठ में जहांगीर ने शासन सत्ता को समाप्त कर दिया अपना। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बोल रहा है भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये आपका संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से लिया गया है, यूएसए से। तो यो यह आपको याद रखना है। आयरलैंड की बात करें तो नीति निर्देशक तत्वों को आयरलैंड से लिया गया है। यूनाइटेड किंगडम को लिखा लिया जाए तो यहाँ पे संसद यानी कि जो पार्लियामेंट है यूनाइटेड किंगडम से लिया गया है। कनाडा की बात करें तो कनाडा से आपका जो है द्विसदनीय पद्धति को लिया गया है। कनाडा से क्या लिया गया है? द्विसदनीय पद्धति को लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन हमारा बोल रहा है कि भारत में राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो फ्रेंड्स भारत में राज्य का जो राज्यपाल होता है जिसकी नियुक्ति आपका भारत का राष्ट्रपति करता है। और भारत के राष्ट्रपति की बात करें तो भारत के राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन करता है फ्रेंड्स? ये सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट का जो न्यायाधीश होता है वो भारत के राष्ट्रपति की नियुक्ति करता है या शपथ दिलवाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है सिक्सटीन नंबर बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य के अंतर्गत नहीं आता है, यानी कर्तव्य नहीं है, मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत नहीं आता है। सार्वजनिक संपत्ति का की सुरक्षा करना ये तो है, या आपको सार्वजनिक संपत्ति जो जो भी सरकार द्वारा लाई गई है उसकी रक्षा करना आपका कर्तव्य है। प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण तथा उसमें सुधार करना, हाँ ये भी आपका कर्तव्य है। आपको कोई भी पेड़ पौधे बिना कोई कारणवश नहीं काटना चाहिए और आपको काटना भी नहीं चाहिए किसी भी कारणवश, क्योंकि यही हमारे पर्यावरण के जो भी है ये आपके जीवन के लिए काफ़ी लाभदायक है। नेक्स्ट नेक्स्ट सद्भावना को बढ़ावा देना है तो सद्भावना को बढ़ावा देना एक अच्छे भाव को, यानी कि अपने आप में अच्छा भाव है तो उसको बढ़ा सकते हैं, किसी भी बांट सकते हैं किसी व्यक्ति में। ओके, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही होगा। क्यों? क्योंकि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी कि इसका संरक्षण, आप कि, आप कि, कैसे भी हैं आपकी पूर्ण स्वतंत्रता नहीं दी जा सकती है, वो उस पर भारत सरकार या सरकार या कानून का अधिकार है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी क्या होगा आपका, सही होगा। तो ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है आपका भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए कौन शपथ दिलाता है? तो भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए अभी हमने कुछ देर बताया था पहले, क्या भारत के मुख्य न्यायाधीश का, भारत के मुख्य न्यायाधीश जो है वो भारत के राष्ट्रपति के क्या कहते हैं, शपथ दिलाते हैं। प्रधानमंत्री की बात करें तो प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति शपथ दिलाता है। उपराष्ट्रपति को बात करें तो उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति शपथ दिलाता है। गवर्नर जनरल की बात करें तो इसको भी राष्ट्रपति दिलाता है। यदि राष्ट्रपति ना हो तो उपराष्ट्रपति, और उपराष्ट्रपति भी नहीं हो तो यहाँ पे मुख्य न्यायाधीश शपथ दिलाएगा। लेकिन यहाँ पे ए, स, ए, क्या है, राष्ट्रपति का है बात किया गया है, तो यहाँ पे option number B is the right answer होगा। भारत का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति का शपथ दिलाता है। तो ओके फ्रेंड्स, इस प्रकार हम यहाँ पे 17 महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखें। तो यदि आपको ये फ्रेंड्स आप वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक लोगों में इसको क्या कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हमारा वीडियो सभी व्यक्ति के पास जाए और सारे जो बिहार के ITI ENTRENCE EXAM देने वाले स्टूडेंट हैं वो, वो इनसे कुछ ज्ञान प्राप्त कर सके। ओके फ्रेंड्स, तो चलते हैं, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। OK thanks.